नमस्ते, प्रणाम। मैं meenaxi jain स्वागत करती हूँ आपका चैनल meenaxi jain पर। ये वीडियो है 10 मई 2022 को Lucknow और Bhopal में जो kbc का ground audition हुआ उसकी जानकारी से संबंधित। वीडियो में kbc 14 के फर्स्ट ground audition जो 10 मई 2022 को हुआ उसके gk test में पूछे गए 20 क्वेश्चन शामिल होने के साथ उसमें भाग लेने वाले ऑडिशनीज द्वारा मुझे बताई गई जानकारी के आधार पर कुछ एक जानकारी आपके साथ साझा की जाएगी। तो सबसे पहले तो कोई भी phone a friend की जानकारी नहीं मांगी गई इस बार। कोई भी information, ना तो फोटो, ना तो डॉक्यूमेंट और ना और भी कोई जानकारी phone a friend से रिलेटेड मांगी गई। और एक बात, audition के वेन्यू पर जल्दी ही पहुंचना है, क्योंकि मेरी जिनसे बात हुई तो उनमें से 5 से 5:40 पर पहुंचने वाले लोगों के आगे भी लाइन लगी हुई थी। आप 5 या 5:40 ना भी पहुँचे तो कम से कम टारगेट रखें कि 6 बजे तो आपको पहुंचना ही है, क्योंकि दोनों ही सेंटर पर देर रात तक audition चल रहे थे। और सुनने में यहाँ तक भी आया कि Bhopal में दूसरे दिन लोकल रहने वाले लोगों को 12 बजे के बाद भी पीआई के लिए बुलाया गया। और डॉक्यूमेंट में ज़्यादा कुछ भी नहीं मांगा गया, आधार कार्ड ही मांगा जा रहा था और 2 पासपोर्ट साइज फोटो स्वयं ऑडिशनी के मांगे जा रहे थे। और एक बात, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी आपको लेके जाना है, यानी आधार कार्ड जो ओरिजिनल है आपको वो भी लेके जाना है और साथ ही एक या दो कोई और डॉक्यूमेंट भी आपको सेफ्टी के लिए साथ में लेके चलना है। हर बार की तरह इस बार भी बुकलेट में 3-4 सवाल बदल दिए गए। ये kbc का ट्रेंड ही है, वो 2-3 सवाल हर बार चेंज कर ही लेते हैं बुकलेट में। जैसे कोविड आया था तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिए गए थे, इसी तरह। और जो क्वेश्चन बदले गए बुकलेट में वो मैं वीडियो के दौरान स्क्रीन पर शेयर कर लूँगी। gk test इस बार भी 20 क्वेश्चंस का ही हुआ, जिसके 2 क्वेश्चन सेट बनाए गए, सेट ए और सेट बी, ताकि आसपास वाले कॉपी ना कर सके। और जैसे सेट ए के क्वेश्चन में फर्स्ट क्वेश्चन जो होगा वो सेट बी के क्वेश्चन में किसी और नंबर पर होगा, इस तरह। और आंसर टिक करने के लिए ओएमआर शीट दी गई थी। ओएमआर शीट यानी ऑप्टिकल मार्क रिकग्निशन शीट। इस शीट को स्कैनर द्वारा भी चेक किया जाता है, इसीलिए इसमें कुछ बातें ध्यान देने योग्य होती हैं जो वहाँ पर उपस्थित किसी kbc के टीम मेंबर द्वारा आप सबको बताई जाती हैं, उसे ध्यान से सुनिएगा हमेशा। जैसे कोई भी टिक मार्क टेस्ट में दिए गए ओएमआर शीट के बॉक्स या सर्कल जो भी दिया है उससे बाहर ना निकले। जो आंसर आप टिक करके सबमिट कर रहे हैं उस पर ओवरराइट ना करें। इस तरह की सभी बातें जो उनके किसी भी टीम मेंबर द्वारा आपको बताई जाती हैं उसे ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ओएमआर शीट का चेकिंग स्कैनर से होता है। तो आपका टिक अगर सर्कल या बॉक्स जो भी दिया है उससे बाहर निकल गया तो उसको गलत काउंट किया जाएगा और उस पर आपने अगर ओवरराइट किया तब भी वो आंसर रॉन्ग काउंट किया जाता है। ये सारी जानकारी हमें भी बताई गई थी जब हम audition देने गए थे, क्योंकि हमारा भी audition का gk test ओएमआर शीट पर ही हुआ था। पर तब gk test का रिजल्ट के आधार पर वीडियो audition के लिए डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाता था तुरंत। अब तो gk test के निर्धारित कट ऑफ से कम राइट आंसर देने वालों को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है वीडियो audition के लिए। और Bhopal audition में तो बाकायदा डिक्लेयर करके बताया गया कि कितने ऑडिशनी पहुँचे हैं और उसमें से कितने लोगों को वीडियो audition के लिए डिस्क्वालीफाई किया गया था। तो उसमें बताया गया कि 390 ऑडिशनी पहुँचे हैं सेंटर पर audition देने के लिए और उसमें से 88 लोगों को डिस्क्वालीफाई किया गया वीडियो audition के लिए। यानी Bhopal audition में 302 लोगों को वीडियो audition देने का मौका दिया गया और वहाँ का कट ऑफ बताया गया 11 आंसर, यानी 11 से ऊपर जिनके भी आंसर राइट थे उनको वीडियो audition यानी पर्सनल interview के लिए सिलेक्ट किया गया। यानी आपको टारगेट रखना है कम से कम 60 टू 70% स्कोर करने का। वहीं Lucknow में भी लगभग 400 ऑडिशनी ही होंगे ऐसा मुझे बताया गया। वहाँ पर कोई नंबर डिक्लेयर नहीं किया गया, ना तो नंबर ऑफ ऑडिशनी कितने लोग audition देने पहुँचे हैं उसका, और ना ही कितने लोगों को डिस्क्वालीफाई किया गया उसका। वहाँ पर मुझे बताई जानकारी के आधार पर दो हॉल में लोगों को बिठाया गया था, तो एक हॉल में से लगभग 50 के करीब लोगों को डिस्क्वालीफाई किया गया। यानी हम ऑलमोस्ट सेम नंबर ही समझ सकते हैं कि 400 में से लगभग 100 के आसपास लोगों को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया Lucknow audition में भी। और ये gk test और बुकलेट भरने का मौका सभी को दिया गया, जिनका वीडियो audition न हुआ उनको भी। और एक बात, जैसा मुझे बताया गया कि डिस्क्वालीफाई होने वालों में ज़्यादातर लोगों की संख्या ऐसी थी जिनका करंट स्टडी या पढ़ाई से पिछले कुछ वर्षों से वास्ता न रहा हो, जैसे मिडिल एज या उससे ऊपर की महिलाएं वगैरह। तो मुझे लगता है जिनको सिर्फ gk test या बुकलेट भरने का मौका मिला है उनको भी आशा नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि हो सकता है आपकी बुकलेट पढ़ने के बाद आपसे kbc की टीम फिर से कांटेक्ट करे, आपको आगे किसी तरह जैसे ऑनलाइन interview या किसी अन्य माध्यम से आगे के प्रोसेस में भागीदार बनाने के लिए संपर्क किया जा सकता है। अगर आप उस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं कि जहां आपकी पढ़ाई काफ़ी वर्षों से पीछे छूट गई है और जिनका gk test का रिजल्ट कट ऑफ के बॉर्डर पर या उसके आसपास का रहा हो तो। और एक बात जो क्लियरली Bhopal audition में बताई गई कि आगे के राउंड के लिए सिलेक्शन का कॉल 1 जुलाई से लेकर 1 नवंबर तक कभी भी किया जा सकता है। kbc टीवी पर शुरू हो जाने के बाद भी आपको 1 नवंबर तक अगले राउंड में सिलेक्शन की कॉल आ सकती है। और इस gk test के बाद हुए वीडियो audition यानी पर्सनल interview में भी कुछ एक कैंडिडेट से एमसीक्यू टाइप यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ऑप्शन वाले क्वेश्चंस तीन gk quiz पूछे गए। तो कुछ एक लोगों को कोई भी gk quiz interview के दौरान नहीं पूछा गया। तो ये स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं ऐसे कुछ सवाल जो interview के दौरान कुछ एक कैंडिडेट्स को पूछे गए। और अब देख लेते हैं Bhopal और Lucknow में 10 मई 2022 के audition के gk test में पूछे गए बेस्ट सवाल। तो दोनों ही audition सेंटर पर पूछे गए क्वेश्चंस सेम ही थे 20 के 20, और जो क्वेश्चन सेट बनाए गए थे ए और बी, उसमें भी सभी सवाल सेम ही थे ऑलमोस्ट, सिर्फ एक क्वेश्चन को छोड़कर। वो जो क्वेश्चन था ट्रैफिक सिंबल को दिखाकर, तो उसमें से दोनों ही सेट में क्वेश्चन सेम ही था, ऑप्शंस भी सेम थे, पर जो सिंबल दिखाया गया था ट्रैफिक वाला वो अलग-अलग था। तो देख लेते हैं 20 ही क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन, तो टिप टिप बरसा गाना का रिमिक्स किस अभिनेत्री पर फिल्माया गया है? तो कटरीना कैफ पर फिल्माया गया है 2021 की सूर्यवंशी मूवी में। 2021 में आई सूर्यवंशी फिल्म, डायरेक्टर हैं रोहित शेट्टी। सेकंड क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी खेल में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड किसका है, यानी लीडिंग रन स्कोरर कौन है इंटरनेशनल टी ट्वेंटी गेम्स में? तो फरवरी 2022 में रोहित शर्मा, मार्टिन गप्टिल और विराट कोहली को पछाड़कर अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी में लीडिंग रन स्कोरर बन गए 3313 रन के साथ। Next question, Shane Warne is famous for, Shane Warne किसके लिए जाने जाते हैं? तो ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर शेन वॉर्न, जिनका मार्च 2022 में निधन हो गया, वो लेग स्पिन के लिए जाने जाते हैं। तो आंसर आएगा लेग स्पिन। ये मुथैया मुरलीधरन के बाद विश्व के दूसरे गेंदबाज हैं जिन्होंने 1000 अंतर्राष्ट्रीय विकेट लिए हैं और इनकी ही कप्तानी में राजस्थान रॉयल्स टीम ने आईपीएल की इनॉग्रल ट्रॉफी 2008 में जीती थी। शेन वॉर्न 2008 से 2011 तक आईपीएल टीम राजस्थान रॉयल्स के कप्तान रहे। नेक्स्ट, केसरी व मराठा किसकी समाचार पत्रिका थी? तो बाल गंगाधर तिलक की। बाल गंगाधर तिलक पर दो वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएंगे, आप देखना चाहें तो लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। नेक्स्ट, सीमा पुनिया, कमलप्रीत कौर और विकास गौड़ा का संबंध किस खेल से है? तो डिस्कस थ्रो। नेक्स्ट, संस्कृत में किसका अर्थ खुशी एवं प्रसन्नता होता है? तो प्रमोद। नेक्स्ट, आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो कुचिपुड़ी। आगे के audition वाले आप बाकी के स्टेट्स के शास्त्रीय नृत्य या लोक नृत्य देख लें। नेक्स्ट, 2022 को रोमन संख्या में कैसे लिखेंगे?
तो हज़ार को एम लिखते हैं रोमन संख्या में, तो एम एम दो हज़ार हो जाएगा और फिर ट्वेंटी लिखने के लिए दो एक्स लिखेंगे और टू लिखने के लिए दो बार I, M M X S I I, तो ये 2022 हो जाएगा। रोमन नंबर्स में लिखने के लिए आप ये बेसिक सीख लीजिए सिर्फ। जैसे वन के लिए सभी जानते हैं आई लिखा जाता है, पाँच के लिए वी, दस के लिए एक्स, पचास के लिए एल, सौ के लिए सी और पाँच सौ के लिए डी और हज़ार के लिए एम। बस ये बेसिक सीख लीजिए, आप कोई भी नंबर आराम से लिख सकते हैं। और एक बात ध्यान रखिए, जब भी जो लेटर किसी नंबर को डिनोट करता है उसके लेफ्ट में यानी पहले उस किसी लेटर को लिखा जाता है जो किसी और नंबर को डिनोट करता है तो वो उसमें से माइनस होगा। जैसे एक्सएल लिखा तो ये 40 हो जाएगा, मतलब 50 माइनस दस, इस तरह। और अगर इसी को उल्टा लिख दिया जाए एल एक्स, तो ये 60 काउंट होगा क्योंकि उसमें फिर वो एक्स प्लस होगा, 50 प्लस टेन सिक्सटी, इस तरह। अगर आपको 999 लिखना है तो शुरुआत इसके हंड्रेड प्लेस पर यानी सैकड़ा वाले स्थान पर जो नंबर है उससे करिए। उसकी प्लेस वैल्यू होगी 900, तो 900 लिखिए यानी सी एम हज़ार माइनस सौ। और फिर टेंस दहाई की जगह पर जो नंबर है उसकी प्लेस वैल्यू होगी 90, तो 90 लिखिए यानी 100 माइनस दस एक्स सी। और फिर 9 लिखिए तो 9 आई एक्स यानी 10 में से एक माइनस किया तो नौ सौ निन्यानवे C M X C I X, इस तरह। नेक्स्ट, गणेश जी का दांत किसने तोड़ा था? तो भगवान परशुराम ने तोड़ा था, इसीलिए गणेश जी को एक दंत नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सी नदी मध्य प्रदेश में नहीं बहती है या उसका उद्गम स्थल मध्य प्रदेश में नहीं है? और ऑप्शंस थे महानदी, सोन, चंबल, नर्मदा। तो आपको पता ही होगा सोन और नर्मदा दोनों अमरकंटक से निकलती है और एक ईस्ट में बहती है और एक वेस्ट में। और फिर चंबल नदी का उद्गम स्थल भी मध्य प्रदेश ही है जो यमुना नदी की सहायक नदी है। तो इसका राइट आंसर होगा महानदी, जो छत्तीसगढ़ से होते हुए उड़ीसा और फिर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो राइट आंसर महानदी। नेक्स्ट, एक फ्लैग का पिक्चर दिखाकर पूछा गया कि यह किस संगठन का झंडा है? तो ये यूरोपियन यूनियन, यूरोपीय संघ का झंडा है जिसमें 27 देश हैं। और बाकी के ऑप्शन में जो संगठन मुझे बताए गए उनके फ्लैग आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। यूएन, यूनाइटेड नेशंस का flag, NATO, North Atlantic Treaty Organization का फ्लैग और Food and Agriculture Organization F A O का फ्लैग। नेक्स्ट, नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? तो ज्योतिरादित्य सिंधिया। नेक्स्ट, फेरस ऑक्साइड को सामान्य भाषा में क्या बोलते हैं? तो फेरस ऑक्साइड या आयरन ऑक्साइड जंग, रस्ट को बोलते हैं। नेक्स्ट, एक भारतीय राज्य का मैप दिखाया गया और फिर पूछा गया कि ये किस भारतीय राज्य का मैप है, तो वो असम राज्य का मैप था। एक वीडियो है मेरे चैनल पर स्टेट बाउंड्री का, वो आप देख लेंगे तो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन का आंसर आप दे पाएंगे। उसका लिंक भी ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा। नेक्स्ट, इनमें से कौन लेंस कार्ट के सह संस्थापक सदस्यों में से एक है? तो पीयूष बंसल। आगे के ऑडिशन की तैयारी करने वाले जितने भी हैं वो शार्क टैंक में जितने भी जजेस आए थे सबके पिक्चर देख लें, साथ में वे किस कंपनी के फाउंडर या को फाउंडर या एमडी है वो भी देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनाकोंडा किस महाद्वीप में पाया जाता है? तो एनाकोंडा दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में पाया जाता है। दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है ब्राज़ील, क्षेत्रफल के आधार पर, एरिया वाइज। ये आप मैप देखेंगे तब भी आपको अंदाज़ा लग ही जाता है कि ब्राज़ील सबसे बड़ा देश दिख रहा है इसमें। वैसे ब्राज़ील एरिया वाइज ही नहीं, पॉपुलेशन वाइज भी, यानी क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों ही आधार पर दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है, जिसमें विश्व की सबसे ज़्यादा प्रजातियों के सांप पाए जाते हैं, इसीलिए इसे सांपों का देश भी कहा जाता है। और ये एनाकोंडा ओरिनोको और अमेज़न रिवर बेसिन में पाए जाते हैं, जो दोनों ही दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की नदियां हैं। नेक्स्ट, एक फल का स्लाइस और बीज दिखाकर पूछा गया कि ये किसके बीज हैं, तो वो खरबूजे का स्लाइस था और बीज थे, तो राइट आंसर खरबूजा आएगा और ऑप्शन में पपीता, अनार वगैरह ही थे। पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है? तो चांद बरदे। नेक्स्ट, एक ट्रैफिक सिंबल दिखाकर क्वेश्चन पूछा गया था कि ये किसका सिंबल है, और मैं इसी क्वेश्चन की बात कर रही थी कि जो दोनों ही सेट में अलग-अलग सिंबल दिखाए गए थे, क्वेश्चन सेम ही था, तो ये दोनों सिंबल दिखाए गए थे और इसका उत्तर होगा यू टर्न निषेध, नो यू टर्न, और इसका नो ओवरटेक, ओवरटेक निषेध। नेक्स्ट, हाथ की कौन सी उंगली में दो हड्डियां होती है? तो हाथ की सिर्फ अंगूठे में दो हड्डियां होती है, बाकी की चारों उंगलियों में तीन-तीन हड्डियां होती है। kbc से रिलेटेड किसी भी information के लिए अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मेरे सोशल साइट्स के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएंगे, या फिर आप फेसबुक या टेलीग्राम पर जाकर सर्च बार में at the rate meenaxi jain six लिखकर सर्च करें। आप मेरे फेसबुक पेज या टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाएंगे और वहां से आप मुझे पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप अपना सिर्फ नंबर कमेंट में लिखकर भेज दें और फिर उसे डिलीट कर दें, मुझे वह नंबर दिख जाएगा और मैं आपसे कांटेक्ट कर पाऊंगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, अपने विचार कमेंट करें। चैनल पर नए हैं या सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें। Thank you so much and all the very best.